राजस्थान में चुनाव नस्दीक आने के साथ ही सरकारी योजनाओं का फाइदा भी लोगों तक पहुँचने लगा है उतरप्रदेश की तर्च पर ये फाइदा भगवा रंग में लोगों तक पहुँचाया जा रहा है दरसल राजस्थान के राजधानी जैपूर में स्कूली छात्रों को भगवा रंगी साइकल बाटी गई है जिसके बाद राजस्थान के राजनीती में सरगर्मी बढ़ गई है आपको बता दे कि जैपुर शहर के सानसद रामचरण बोहरा ने जैपुर के साँगानेर की स्कूल में बच्चों को साइकल बाटी खास बाद ये थी की इन साइकल का रंग केसरिया था जिसके बाद कॉंग्रेस ने इसका विरोध शुरू कर दिया है आपको बदा दे कि मुख्यमंत्री योजना के तहट सांगा निर्क इलाके की 2000 छात्राओं को साइकल बाटने का कारेक्रम आयुजित किया गया था अब कॉंग्रेस की माने तो पीजेपी अपनी विचार धारा के प्रचार के लिए सरकारी संपत्ती का दुरूपयोग कर रही है कॉंग्रेस की माने तो इससे पहले बच्चों को जो साइकल बाटी जाती थी उसका रंग काला होता था लेकिन अब पीजेपी सरकार भगवा रंग की साइकल बाट रही है आपको बता दे कि इससे पहले भी प्रदेश में एक बार भगवा रंग की साइकल बाटी गई थी जिस पर खूब विवाद हुआ था इस पर विभाग की और से कहा गया था कि अब आगे से काले रंग की साइकल बाटी जाएगी लेकिन इसके बावजूद भगवे रंग की साइकल ही बाटी जा रही है वाइरल किडा द्यूद